नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख नजदीक आने के साथ इस मुद्दे पर सियासत भी तेज हो रही है। अयोध्या के जगत गुरु परमहंसाचार्य ने एआईएमआईएम नेता असदुद्दीन ओवैसी को जूता मारने पर एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। उन्होंने दो मिनट दस सेकंड के वीडियो को जारी करके कहा कि 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले असदुद्दीन ओवैसी उल्टे सीधे बयान देकर देश का माहौल खराब कर रहे हैं। उन्हें एक जूते मारने पर एक करोड़ दिया जाएगा। उनको जितने जूते कोई मारेगा उसे उतने करोड़ का इनाम देंगे। जगतगुरु ने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रति अनास्था प्रकट करने के लिए ओवैसी ने उस समय जहर उगल दिया है जब देश राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियों में जुटा है। वह देश में अशांति पैदा कर रहे हैं। मेरी मांग है कि ओवैसी के खिलाफ न्यायालय की अवमानना और राष्ट्रद्रोह का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं होता तो उन्हें जूता मारने वाले को मैं एक करोड़ रुपए इनाम दूंगा। उन्होंने कहा कि ओवैसी ने राम मंदिर को लेकर देश में दंगा कराने के लिए घृणित बयान दिया है। इस बीच कोई घटना होती है तो उसके लिए वही जिम्मेदार होंगे। वह नफरत की राजनीति कर रहे हैं। उन्हें देश की सुख शांति और लोगों का सद्भाव पसंद नहीं आ रहा है। वे हेट स्पीच दे रहे हैं। यह पूरी तरह असंवैधानिक काम कर रहे हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।